Hello friends, welcome to my YouTube channel K L study. Friends, वर्ग तीन पद वृद्धि को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट आया हुआ है। आपका लोक शिक्षण संचालनालय की तरफ से एक विज्ञापन जारी किया गया है। तो सारी जानकारी देख लेते हैं कि यह सचमुच में आपके वर्ग तीन में पद वृद्धि हुई है और यदि हुई है तो ये कब तक होगी और ये सारा मांजरा क्या है। ये जो न्यूज़ है आपकी देख सकते हैं यहाँ छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को जो आपका स्कूल शिक्षा डिपार्टमेंट है उसने यहाँ पर एक विज्ञापन जारी किया है। तो आप देखिए इसको सारी जानकारी को अच्छे से कि ये पद वृद्धि किस तरीके से की जानी है। ठीक, तो प्राथमिक शिक्षक नियोजन वर्ष दो हज़ार तेईस और चौबीस हेतु ये विज्ञापन जारी किया गया है। अब देखिए यहाँ कि जो professional examination board Madhya Pradesh Bhopal के द्वारा जो हमारी आयोजित परीक्षा की है, मतलब प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा जो दो हज़ार बीस है, इसमें अर्ह पाए गए अभ्यर्थियों से स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत दो हज़ार बाईस तेईस एवं दो हज़ार तेईस चौबीस में लोक सेवकों के सेवानिवृत्त होने से, मतलब जो आपके लोक सेवक हैं, मतलब जो प्राइमरी टीचर हैं, जब वो सेवानिवृत्त हो जाएंगे दो हज़ार तेईस चौबीस में, तो उससे जो उद्भूत होने वाले जो रिक्त पद, मतलब जो पद खाली होंगे, इस हेतु अकादमिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए विभाग के द्वारा लगभग साढ़े सात हजार पदों पर प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती की कार्यवाही की जाएगी। मतलब जो दो हज़ार बीस में हमने परीक्षा दी है, कोई यहाँ पर अलग से नई परीक्षा नहीं होगी। आपने जो दो हज़ार बीस में परीक्षा दी है, इसमें जो इसकी सेकंड जो राउंड होगा, मतलब सेकंड काउंसलिंग भी इसको कह सकते हैं, तो उसमें जितने भी यहाँ पर जो सेवानिवृत्त टीचर रहेंगे उनके जितने भी पद यहाँ पर खाली होंगे उनके स्थान पर ये पद बढ़ाए जाएंगे। इस हेतु पद पूर्ति की प्रक्रिया मार्च दो हज़ार तेईस से आरंभ की जाएगी। तो यहाँ पर एक आपका प्रश्न ये भी है कि क्या जो हमारा वर्ग तीन है इसकी जो अभी आ, फर्स्ट काउंसलिंग बोल सकते हैं, तो क्या ये आपकी फरवरी तक पूर्ण हो जाएगी? तो बिल्कुल ये पूर्ण हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इनको नई जो यहाँ पर जो पद वृद्धि की जाएगी उसकी सेकंड राउंड कहें या सेकंड काउंसलिंग कराएंगे, और ये भी दो तीन महीने में आपकी पूरी प्रक्रिया आ, समाप्त कर दी जाएगी। ठीक है, मतलब आपकी जो है यहाँ पर आपको नियुक्ति पत्र प्रदान कर दिए जाएंगे। फिर दिया है जनजातीय कार्य विभाग द्वारा रिक्तियां उपलब्ध कराए जाने पर संयुक्त काउंसलिंग की जाएगी और पदों की संख्या में कमी और वृद्धि की जा सकेगी। मतलब यहाँ पर जो है स्कूल शिक्षा विभाग के इतने पद इन्होंने बताए हैं, इसी तरह से जनजातीय कार्य विभाग के पदों में भी ये वृद्धि कर सकते हैं और इन जो ये पद हैं टोटल इनमें वृद्धि भी हो सकती है और कमी भी हो सकती है, इसमें बैकलॉग के पद शामिल नहीं होंगे। ठीक है, अब देख सकते हैं यहाँ पर कि मध्य प्रदेश राज्य स्कूल सेवा शैक्षणिक संवर्ग सेवा शर्तें और भर्ती नियम दो हज़ार अठारह के होंगे और जो आपने परीक्षा दो हज़ार बीस में दी है परीक्षा वही होगी, इसमें कोई नई परीक्षा नहीं कराई जाएगी। अब बहुत से यूट्यूब चैनल वाले कह रहे हैं कि ये जो पद वृद्धि की गई है ये मतलब नई परीक्षा होगी इसकी दो हज़ार तेईस में, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि दो हज़ार बीस की परीक्षा के आधार पर ही आपकी जो क्वालिफाई बच्चे हैं उनकी मेरिट बनेगी और जिनके भी नाम आएंगे उन उन्हीं को यहाँ पर ज्वाइनिंग दी जाएगी, ठीक है। अब यहाँ देखिए कि जो सेवा और शर्तें नियम रहेंगे दो हज़ार अठारह के होंगे और समय समय पर जो संशोधन किए गए हैं वो भी यहाँ पर। अब एक बात और यहाँ पर निकल कर सामने आती है कि यहाँ पर जो एज एज थी आपकी, मतलब यहाँ पर जो बच्चे अभी इक्कीस के नहीं हुए थे उनका जो नाम है वो इसमें सेकंड राउंड में आने की पूरी संभावना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक एक दो हज़ार तेईस कहा गया है, एक, मतलब एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक जो आप हैं आपकी आयु इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। तो बहुत से बच्चे हैं जिनको एक मंथ कम था, किसी को पंद्रह दिन कम थे इक्कीस वर्ष का होने में, तो यहाँ पर उनकी पूरी जो एज है वो हो जाएगी इक्कीस वर्ष और इनको यहाँ पर जो सेकंड काउंसलिंग कहेंगे इसे, तो इसमें उनको पार्टिसिपेट करने का मौका भी मिलेगा। तो ये एक गुड न्यूज कह सकते हैं इसे। तो आप ये सारी जानकारी देख सकते हैं और ये जो पद हैं आपके वर्ग तीन के बढ़ाए गए पद हैं, इसको आप सेकंड काउंसलिंग कहेंगे या फिर सेकंड राउंड कह सकते हैं। और इसमें इतने पदों पर मतलब कम से कम आपके साढ़े सात हज़ार पदों पर तो भर्ती की ही जाएगी। इसके अलावा इसमें स्पष्ट कहा है कि ये जो संयुक्त काउंसलिंग होगी तो इसमें पद वृद्धि भी की जा सकती है और अधिक पद भी आ सकते हैं और ये कम भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये पद स्पष्ट तौर पर नहीं बढ़ाए हैं, जितने भी सेवक सेवानिवृत्त होंगे उनके स्थान पर इन पदों की पूर्ति की जानी है। I hope आप सारी जानकारी को अच्छे से समझ चुके होंगे। और यहाँ पर ये आपका स्कूल डिपार्टमेंट है, इन्होंने स्पष्ट तौर पर ये कहा है, आप देख सकते हैं इनका ट्वीट। इन्होंने कहा स्कूल शिक्षा विभाग के साढ़े सात हज़ार प्राथमिक शिक्षकों की होगी भर्ती और ये जो भर्ती है एमपी ऑनलाइन पोर्टल पर अट्ठाईस फरवरी को इसका विज्ञापन भी जारी कर दिया जाएगा। आपकी फरवरी में जो फर्स्ट राउंड है आपका वर्ग तीन का ये कंप्लीट हो जाएगा। इन्होंने एक जो ज्ञापन दिया था, ज्ञापन नहीं कह सकते, विज्ञापन जो आया था उसमें सारी डेट दी गई थी और उसमें कहा था कि अट्ठाईस फरवरी तक आपके वर्ग तीन का जो फर्स्ट राउंड है वो पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है अट्ठाईस फरवरी को आपको इसका भी विज्ञापन देखने को मिल जाएगा, जो साढ़े सात हज़ार पद वृद्धि होगी। और अगले साल मार्च से शुरू होगी भर्ती प्रक्रिया, मतलब मार्च से आपकी ये भर्ती प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी और एक दो महीने में ये भी समाप्त कर देंगे। इसके बाद इनको नई भर्तियां भी करानी है, ठीक है। I hope आपको सारी जानकारी अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.